वेलिकम टू दू दू चाइनल अरवी भंटासे सेवन तिस सुड़े में हम बात करने वाले इन भी लिग का जो मैच होने वाले बोस्टन क्लिटर्स वसेज डेन्वर नगेस के बिच में अभी वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात क्लियर करोना चाताओ बोस्टन क्लिटर्स जो है तो बहुत सारे चंज़ेश के साथ आईये जैसे आपर IPL में आपर आक्षर्ण होता है सेल और उर पायज़ का प्लेयर का वैसा है आक्षर्ण यह आपर हुआ है और बोस्टन ने उनके सभी जो बैक प्लेयर है उनको यापर sell out कर दिया है और कुछ नए दो player को इन्होंने add किया है जो official news मेरे पास फिलाल आईए उसके according में यापर बता रहाओ और वो जो changes वो dream alone पर फिलाल यापर हुए ने तो बहुत सारे player ऐसे हैं जो इस team का हिस्सा नए लेकिन फिलाल अभी तक इस team में यापने dream alone में हमें यापर show गोरे तो देखना पड़ेंगा यापर modeling तक कुछ changes होते या फिर ने होते फिर आपर official news पर फिर से हमें यापर ध्यान देना पड़ेंगा लेकिन जो official news मेरे पास फिलाल आईए बोस्टिंग के तरब से इन्होंने इनके साथ से 8 player जो bench player है उन्हें आपर sell out कर जाए याप इस team का हिस्सा रहने वारे ने उसके बारे में हम वीडियो में डिटेल में बात करेंगे फिलाल दोनों team में comparison करें तो pointable पर 6th position पर Denver Nuggets और 7th position पर Boston से लेकिन Boston से रिसेनल आपने 6 out of 6 match win के साथ आ रहे और Denver Nuggets जो है तो इन्होंने आपर 3 matches फीड किये 6 matches में से तो यहापर काफी ज्यादा momentum Boston के पास है और Denver Nuggets के हमेशा से आपर दिक्कत रही एक player पर ज्यादा य प्रेट के लिए टेलिग्राम चैनल से जाइन हो जाना लेकिन उससे पहले YouTube चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर देना और टेलिग्राम चैनल के लिंक आपको मिल जाएंगे comment box में और वीडियो की description में दोनों लिंक आगर work नहीं करती तो टेलिग्राम पर सच करना and the red RV fantasy 7 सा आपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से बात करेंगे दोनों टेम की तरफ से प्रवेबस स्टार्टर प्लस इंजोर्य आपडेट्स सबसे पहले हम बात करेंगे उन प्लेयर के बारे में जिनके बारे में फिलाले आपर में बताना चातो तो 33 और white ये दो प्लेयर उन्ह मैंस से अपने टीम के साथ लेकिन उनको याव पर रिटैन किया गाया और यहास टीम में फिलाल यापर यह इंजर हो चाहिए अभी यह दोनों यापर इंजर हो चाहिए लेकिन इनकी जागा पर जो यापर जो कुछ प्लेयर इउन्ह0 ने आपर आउट की है उसमेंस है आप यहां पर और एक बोलो और अपर एक सबसे बड़ा कि यह भी यहां पर अभी फिलाल्यापर इस ट्राइब का हिसा नयहीं यह जो अफिशल न्यूस है तो यहां पर यह कुछղ प्लेयर मैं ने फिलाल आपको बता दें तो यह भी फिलाल आपर इस ट्रीम का हिस्सान है शायद आपको आपको सुबद है कि आपर यह फ्लेर देखने को नहीं मिलेंगे और एक बार कंफरम न्यूज फिलाल आपर में कंफरम गर कर सुबद आपर मार्निंग जब मैच स्टार्ट हो जाएंगा तब य यह अगीने फिलाल जो मेरी पास यहापर जो निउस आयе उसके according यह कुछ игра है कि जो फिलाल यहापर का attempt का हिस्साने और इनकी जगा पर इन्होंने दो फ्रियर के आपर है यापर टेंगिंगे व같ट और उसी कसा साथ यहापर back-up center से कहा लेंगे जो के विल्लम संग के सपोर्टर रहेंगे वह रहेंगे या पर देथिस यह कुछ चेंज़ेस आपको देखने को मिलेंगे तो बात करेंगे सिधा आपको स्टार्टिंग लाइनप में बोस्टिंग के तरफ से आगर बात करू तो शायद आपको यापर स्टार्ट करते हो के विलम संथ तो यह इस टीम के आप पर स्टार्टिंग लाइनाप हो सकते हैं अभी विलम संथ काफी ज़्यादा इंपोर्टन रहेंगे अगर यह आपर 30 नहीं केलते तो यह आपको मोशली अच्छा कासा टाम केलते देखेंगे तो इन पर थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते ह अभी इस टीम में टटोम और ब्राउन यह दोनों अफेंस विचार जान ले रहें उसके बाद आपर स्मार्ट यह भी अच्छे खासे परफोर्मस अपने टीम के लिए मैचस में देखर आरे लेकिन आपर स्मार्ट का अगर कुछ मैचस के परफोर्मस के बात करूं जो कि ला सा ध्यान रखना मोश्ली आप पुर्णन के पास आपके रहने वाले उसी साइड अगर आपर सेकंड मैच देखेंगे तो टटूम के लिए बेश्टा आता बेश्टा आता अलोह पर ब्राउं के लिए अच्छा खासा रहा था क्योंकि स्मार्ट इस मैच में टोटली फ्लॉप अगर आपर पर स्मार्ट का अपडाउं परफार्मस राहे थो यह अच्छा खासा परफार्मस दिकर आ रहे है जाहे आप टूम की बात करूं या फिर ब्राउं के बात करूं उसके बाद विलंगं संपर आप थोड़ा सा ध्यान रख सकतों क्योंकि आपर 33 अगर आज का मैच नहीं केले जो कि रिसेंटली काफी जादा मैचेस के लिए नहीं है तो यह विलम संग का टाइम आपको काफी जादा इंक्रिस होता है दिखेंगा और इसके मोशली चांसा से कि आपको यह आपर यह राउंड आपर 30 प्लस मिनिट खेलते देखेंगे रिजर आगर आपर प्रसनल फाउल नहीं करते तो अगर आपर प्रसनल फाउल करते तो फिर यह आपर इनको सब्सोट्यूट किया जा सकता है अगर बैंच 10 के तरफ से बात करूँ तो बैंच से इस टीम के तरफ से फिलाल जो एक्टिवेटर प्लेयर है वहास है हमें यापर देखनों को मिलेंगे तीजियर इंपर धहन रगना और गाड पोजिशन से आपको यापर खेलते देखेंगे बाइट जो के आपको स्तार्ट करते भी विदेख सकते है यापिर खेलते भी दिख सकते है ऐसे आघंच प्लेयर फिलाल जाफी आपर ध्यूड़ा सा ध्यान रगना फोकूस रगना विलम पर वाइट और थे थिस यह दोनों फिलाल गया आपर कनफरम है कि इस तीम का हिस्सा है और इनकी इन दोनों के उपर गेम टाइम डिसीजन है अगर आप पर यह खेलते तो फिर आप इन पर दियान रखना अच्छा खासा टाइम आपको खेलते भी देखेंगे और डेंवर नग पर इस तीम के बिच में आपको देखने हो जाए तो यह इंपोर्टन प्लेयर है और यही सारे गेम को चलाता है वाइक आप पर गोलो डाल और विलवार्टन इन दोनों में अगर कंपेरेजन करें तो अब डाउन परफॉम्स इन दोनों के बिच में हमेशा से कभी फ्रॉप और कभी आपर टिक टाक देते ग्रीन जोते आपर डिफेंसली केलते आप आप आपर आवाइड कर सकते हूं जेल में आप इने डाय करना बोन हाइलेंड लास्ट माच में भी इन्होंने बेश्ट दिया था ऐसे बैंच प्लेयर खिलकर और आज का मैस तो वह से स्टार्ट करें तो एक क्रूशल पिक फिलाले आपर हो सकते हैं लास्ट माच आपर 25 मिनेट केलकर 22 बांट 6 बांट 3 आसिस्ट के साथ इनके दरफ से सबसे बेस्ट परफार्मस बैंच से आया था उसके बाद विल बार्टन स्टार्ट करते हैं अच्छा खासा गोल्टन निकोलो जायकिस इंट्रोडॉक्शन देने की जरूरत नहीं मौरिस आज के माच के हिस्सा नहीं तो मौरिस की जगह पर आपको हाइलन्ट स्टार्ट करते हैं आराउंड 20 ब्लस मिनेट खेलते हैं जब जरूर होते हैं दिफेंस की तब इनको टाइम मिलता है ओधर बायत अगर यहाँ पर ज्यादा टीम एक्टिवेट रहे तो यहाँ पर जेफी ग्रीन थोड़ा सा कम टाइम खेलते हैं तो थोड़ा सा आप इन्हें अभाईर कर सकते हो अभी इस तीम के तरफ से जो बैंस्टेंट थे बैंस्टेंट में क्लेर है आप पर फाबरिस अच्छा खास आपके बास आप डोले यह इससे पहले कही मैचेस में स्टार्ट करते हो भी दिखे थी लेकिन स्टार्ट रिंग में कुछ खास करनी पाए तो बैंसे किलेंगे बैंसे जो फिलाल इंपर्टम प्लेर है वो है जे मैगरा गिये और फाबरिस इसक लेना पसंद करते हो तो आप आप यहां से ट्राइ कर सकते हो रिंग को जो कि लास्ट मैच में भी किले थे 11 मिनिट कुछ कास करनी पाए थे टू रिबांड और एक असिस्ट के साथ एक अबरेश परफॉमस इनके तरफ से आया था वागिया पर जेकना जी जो कि आपर लास्ट मैच में बेस्ट देखर आ तो यह तिनों प्लेर पेस्ट आप्शन सबको मिल जाएंगे टी डी डी डू को ट्राइ करना चीएंगे अगर यहां से बात करूंगा ड्रिमिलोन टीम तो ड्रिमिलोन टीम के लिए फिलाल हमारे पास से जो आप्शन साथ है निकोलो डॉकिस एक कुर्शल पिक रहेने वाले विलमसन मेरे टीम में होंगे अगर यहां पर थितिस नहीं खेलते तो अच्छा खासा टाइम मिलने के काफी ज़्यादा चांसे से उसीकसाथ साथ आपर क्रेडिस से और के साथ चला जाओंगा क्योंकि फिलाल यहां पर थोड़े से क्रेडिट के इशू हो सकता है तो मेरे ट शुटिंग गार पोजिशन से विलबार्टन, मौरिस, और उसीकसाथ साथ बोन हाइलेंड फिलाल क्रेडिस से और के साथ जारो बोन हाइलेंड हमारे पास अभिले पले यहां पर आपके पास रिचर्ड संतु फिलाल खेलने रहे तो फाबरेस के आलावा को भी बेटर ओप् से वाइट और फाबरेस पोजिशन से इन दोनों को आप यहां से ट्राइग कर सकते हो बागिया अगर आगर बात करो स्मार्ट आपके पास ऑफ्शन से जो कि आप पर स्टार्टिंग लाइन अप में रहेंगे और आपके बास आगर यहां पर चाहो तो होफवर्ड के साथ ज लग रहें और आप चाहू ते आपर स्मार्ट की जगब पर बीजन एलों पर खेलड है तो गोरुड़ों को ट्राइग करना या पिर आपके पास होफवर्ड को अच्छा खासा ओप्शन से अबिलेबल है ते आपर होफवर्ड भी अच्छे खासे फिक आपके लिए हो सकते ह अब इनने भी कुछ मैचस में अच्छा खासा पर्फॉर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् यहाँ से बात करूंगा SP और BP नो डाउट यहाँ पर निकोलो जोकिस बेस्ट बेस्ट बीपी के लिए आपके पास ब्राउन का ओप्चन्स आविलेबले टटों के लिए रिसेंटली मैचेस कुछ खास नहीं रहे लेकिन बेस्ट है आप इन्हें जेल में ट्राइ करना अगर जेल में ट्राइ करो तो आज आपर BP भी इन्हें ट्राइ कर सकते हो तो यह मेरा डिम लोग कंबनेशन फाइनल टीम जो रहेंगी वो रहेंगी फाइनल निम पसंद आयोंगा इसक्सा साथ अपनी लाइक और सब्सक्राइब भी के होंगा तो मिलते फाइनल टीम के साथ हमरे टिलिगराम चैनल पर